जय हिंद साथियों, आज हम आप लोग के लिए एनसीईआरटी का क्लास सिक्स सेवन एट के आपके पाठ्यक्रम पर आधारित Chapter wise आपका इतिहास का क्वेश्चन लेकर आए हैं। इसमें आपका क्लास सिक्स सेवन एट का आपका इतिहास का क्वेश्चन है, जो आपका एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है और Chapter wise है। तो इसको आप यदि एक बार बनाते हैं तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिट होगा, क्योंकि सभी क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी का है। तो आपका एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है बीपीएससी में, वो भी आपका एनसीईआरटी बेस्ड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए आपको इस चैप्टर को बनाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका ये क्लास सिक्स टू एट वाले स्टूडेंट के लिए और क्लास नाइन टू टेंथ और जो क्लास अलेवन ट्वेल्थ का है एसएसटी का स्टूडेंट है, तो सभी में आपका काम आएगा। ऐसा नहीं आपका कि क्लास सिक्स टू एट और नाइन टू टेंथ में ही काम आएगा, ये आपका अलेवन ट्वेल्थ के में भी काम आएगा। तो ये सभी स्टूडेंट के लिए है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका शुरू हम करते हैं कक्षा सिक्स का इतिहास। ठीक है, आज हम आपको इस वीडियो में कक्षा सिक्स के आपका जितने भी चैप्टर है, इसमें आपका टोटल ग्यारह चैप्टर है। कितना है टोटल आपका ग्यारह चैप्टर इतिहास का है। तो सभी चैप्टर को आपको हम इस वीडियो में कवर करवा देंगे। इसी तरह से आपका हम नेक्स्ट वीडियो में आपका कक्षा सेवन यानी क्लास सेवन का जो भी आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन रहेगा सभी को आपको हम कवर करवा देंगे। इसी तरह से आपको हम डेली एक एक क्लास का आपका यानी कवर करवाते चलेंगे, तो आपका एग्जाम तक यानी जितने भी अभी आपका एनसीईआरटी क्वेश्चन है Chapter wise सभी को आपको हल करवा देंगे। पहले हम हिस्ट्री शुरू करते हैं, फिर आपका ज्योग्राफी करवाएंगे, इसी तरह से आपको पॉलिटी और इकोनॉमिक्स को भी सोल्व करवाएंगे। तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाला है। तो चलिए हम फिलहाल स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका चैप्टर फर्स्ट है हमारे अतीत। क्वेश्चन फर्स्ट आपका है कि प्राचीन काल में लोग किस भाषा का प्रयोग करते थे? तो प्राचीन काल में लोग प्राकृत भाषा का प्रयोग करते थे। ऑप्शन क्या होगा? फोर होगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन सेकंड है। क्वेश्चन है कि ऋग्वेद की भाषा कौन सी है? तो ऋग्वेद की भाषा थी संस्कृत। ऑप्शन वन होगा। क्वेश्चन थर्ड आपका है, क्वेश्चन है कि कृषि का आरंभ कितने वर्ष पूर्व माना जाता है? कृषि का आरंभ कितने वर्ष पूर्व माना जाता है? तो ये आपका लगभग पचहत्तर सौ वर्ष पूर्व माना जाता है। याद रखिएगा, कृषि का आरंभ लगभग पचहत्तर सौ वर्ष पूर्व माना जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन है इंडिया शब्द किस शब्द से निकला है? तो इंडिया शब्द इंडस शब्द से निकला है। ठीक है, इंडिया शब्द इंडस शब्द से निकला है। ऑप्शन वन होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन है कि वर्ष की गणना किस सॉरी किन की जन्म तिथि से की जाती है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि वर्ष की गणना ईसा मसीह के जन्म से की जाती है, यानी जिस दिन ईसा मसीह का जन्म हुआ उस दिन से आपका ईस्वी चलने लगा, यानी इससे पहले ईसा मसीह जन्म से पहले को हम क्या कहते हैं, तो उसको हम बीसी में लिखते हैं, यानी इसको बोलते हैं ईसा मसीह पूर्व, यानी इतना वर्ष ईसा वर्ष पूर्व। तो आपका ईसा मसीह का जब जन्म हुआ उसके बाद ईयर यानी वर्ष का काउंट होना स्टार्ट हुआ है। ठीक, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सिक्स है। क्वेश्चन कर रहा है कि अतीत का अध्ययन करने वाला व्यक्ति क्या कहलाते हैं, तो यह इतिहासकार कहलाते हैं, ऑप्शन वन होगा। यहाँ से आपका अध्याय टू स्टार्ट है। अध्याय टू का फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि वर्गाकार या आयताकार मकानों का अवशेष किस नवपाषाण काल नवपाषाण काल स्थल से पाए जाते हैं? तो ये आपका मेहरगढ़ से मिले हैं, याद रखिएगा। यानी आयताकार और वर्गाकार मकान का अवशेष कहाँ से मिला है नवपाषाण काल में? तो मेहरगढ़ से मिला है। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है। क्वेश्चन है कि पशुओं को पालतू बनाने की शुरुआत कब से हुई है? पशुओं को पालतू बनाने की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुआ आपका आठ हजार साल पहले से। याद रखिए, पशुओं को पालतू बनाने की शुरुआत आठ हजार वर्ष पहले से हुआ है। लेकिन आपसे कहा जाए कि कुत्तों, यानी सबसे पहले आपको पता होगा कि कुत्ता को पालतू बनाया था, तो कुत्ता को सबसे पहले पालतू बनाया था पंद्रह हजार वर्ष पहले। पंद्रह हजार वर्ष पहले कुत्ता को पालतू बनाया था और पशु को आठ हजार वर्ष पहले पालतू बनाया था। इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है। क्वेश्चन है कि पूरा पाषाण काल का समय कितने वर्ष पूर्व है? पूरा पाषाण काल का समय कितने वर्ष पूर्व है? तो आपका ऑप्शन वन हो जाएगा बीस लाख से बारह हजार वर्ष पूर्व। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन कह रहा है कि मानव इतिहास की मानव इतिहास की लगभग 99% कहानी किस काल में घटित हुई है? तो ये 99% कहानी पूरा पाषाण काल में घटित हुई है, ऑप्शन थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन है कि मेसोलिथिक मेसोलिथिक या मध्य पाषाण युग के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। कथनों पर विचार कीजिए। वन है कि इस अवधि के दौरान पत्थर के औजार को मैक्रोविथ कहा जाता था। पत्थर के औजार को मैक्रोविथ कहा जाता था, ये आपका सही है, ये आपका सही है। फिर आपका टू है, सेकेंड पॉइंट आपका है कि पत्थर के औजार आकार में बड़े थे, ये गलत है। पत्थर के औजार आकार में बड़े नहीं थे, या आकार में छोटे थे। क्या थे? आकार में छोटे थे। तो आपका टू गलत हो गया। थर्ड है कि इस अवधि के दौरान पुराने किस्म के औजार अनुपस्थित थे, अनुपस्थित मतलब नहीं थे, तो ये आपका गलत है क्योंकि उस समय पुराने किस्म के औजार थे। यहाँ क्या करा, यहाँ करा अनुपस्थित थे, इसका मतलब नहीं थे, तो ये आपका गलत है। ठीक है, तो टू और थर्ड आपका गलत है, केवल वन सही है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा आपका? हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, केवल वन। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका सिक्स है। क्वेश्चन कर रहा है कि नवपाषाण काल, नवपाषाण काल के औजार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपका कथन वन है कि औजार पॉलिश किए गए थे, औजार पॉलिश किए गए थे, बिल्कुल सही है, आपको वन तो सही है। सेकेंड है कि ओखल और मूसल का उपयोग अनाज को पीसने के लिए किया जाता था, ये भी आपका सही है। तो वन एंड टू दोनों सही है, तो क्या होगा आपका आंसर? आपका आंसर जगह ऑप्शन थर्ड, नहीं दोनों, वन एंड टू दोनों। नेक्स्ट आपका देखिए यहाँ से आपका अध्याय थ्री स्टार्ट है, ठीक है। अध्याय थ्री का क्वेश्चन फर्स्ट है। क्वेश्चन है नवपाषाण युग के पुरास्थलों में किस प्रकार के बर्तन मिले हैं? तो मिट्टी के बर्तन मिले हैं। याद रखिएगा नवपाषाण युग में पुरास्थलों से मिट्टी के बर्तन मिले हैं। क्वेश्चन सेकंड है, क्वेश्चन आपका है कि बुर्ज होम में, बुर्ज होम में किस प्रकार के निवास स्थान मिले हैं? तो बुर्ज होम में गर्त निवास स्थान मिले हैं। याद रखिएगा बुर्ज होम में गर्त निवास स्थान मिले हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा थ्री। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन आपका थर्ड है। क्वेश्चन है कि मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ में कपास की खेती का प्रमाण कितने वर्ष मिले हैं, यानी कितने वर्ष पहले मिले हैं, सॉरी। क्वेश्चन है कि मेहरगढ़ में कपास की खेती के प्रमाण कितने वर्ष पूर्व मिले हैं? तो याद रखिएगा मेहरगढ़ में, सॉरी मेहरगढ़ में कपास की खेती का साक्ष्य सात हजार वर्ष पूर्व मिले हैं। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि नवपाषाण काल में, नवपाषाण काल में यानी नवपाषाण काल में फसल के उत्पादन का साक्ष्य आपका पहली बार कहाँ से मिला है? तो मेहरगढ़ से मिला है। इसको भी ध्यान रखिएगा, नवपाषाण काल में फसल के उत्पादन का साक्ष्य, पहला साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो ये मेहरगढ़ से मिला है। ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका बार बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन है पिरामिड में दफनाकर सुरक्षित रखे गए शवों को क्या कहा जाता था? तो उसे मम्मी कहा जाता था, ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन है हड़प्पा नगर की, हड़प्पा की नगर योजनाओं की अनूठी विशेषताओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। देखिए आपका कथन वन है कि सामान्य सॉरी घर समान रूप से एकल मंजिल होते थे, बिल्कुल सही है। और आपका कथन सेकेंड है कि इनमें, इनमें से अनेक शहरों में ढकी हुई नालियाँ थी, तो वन और टू दोनों सही है। आपका वन और टू दोनों सही है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन कर रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और कर रहा है नीचे दिए गए कोड से, कोड के प्रयोग से सही विकल्प चुने। अब देखिए इसमें वन दिया आपका, वन में तांबा ईरान। देखिए तांबा का आपका उत्पादन ईरान में नहीं होते थे, तांबा का उत्पादन ये ओमान में होते थे, ठीक है। तो आपका वन गलत है, ठीक है।
टू है टीन ओमान, ये आपका देखिए ये भी गलत है। टीन का उत्पादन आपका ईरान में होते थे, यानी आपका उल्टा यहाँ पर दे दिया गया है, ठीक है। आपका वन भी गलत है, टू भी गलत है। फिर आपका सोना, तो सोना का उत्पादन उस समय भी कर्नाटक में होते थे। आपका केवल थर्ड सही है, क्या है, केवल आपका थर्ड सही है। आपका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, केवल थ्री। नेक्स्ट आपका है, आपको देखिए यहाँ से आपका एक नया चैप्टर स्टार्ट होता है, chapter number four. Chapter number four, इसका क्वेश्चन फर्स्ट है। क्वेश्चन है सबसे पुराना वेद कौन सा है, तो यह है ऋग्वेद। विश्व का सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है। क्वेश्चन कह रहा है कि ऋग्वेद में वर्णित प्रार्थनाओं को क्या कहा गया है। ऋग्वेद में वर्णित प्रार्थनाओं को क्या कहा गया है, तो उसे सूक्त कहा गया है। ऑप्शन थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है। क्वेश्चन कह रहा है कि ऋग्वेदों में, ऋग, सॉरी, ऋग्वेद में किस ऋषि के, किस ऋषि के सतलुज और ब्यास नदियों के साथ वार्तालाप का वर्णन है, तो यह है विश्वामित्र का। ऑप्शन वन होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन कर रहा है कि चरक ने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो चरक संहिता के लेखक कौन है, तो चरक है। चरक संहिता के लेखक चरक है, ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है। क्वेश्चन कर रहा है कि चरक ने मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डी का वर्णन किया है, तो चरक ने मनुष्य के शरीर में 360 हड्डी का वर्णन किया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सिक्स है। क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक काल के दौरान प्रचलित राजनीतिक व्यवस्थाओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका कथन वन है कि राजा के पास लोगों से एक कर एकत्र करने की शक्ति थी, ये आपका गलत है। ऋग्वेद में ऐसे कोई व्यवस्था नहीं थे और न ही राजा के पास अपना कोई राजधानी होते थे और नहीं यानी कर वसूली करते थे, ठीक है। तो आपका वन बिल्कुल गलत है। सेकंड है कि राजा का पुत्र स्वाभाविक रूप से राजा का उत्तराधिकारी होता था, ये भी गलत है। ऋग्वैदिक काल में ऐसा व्यवस्था नहीं थे, ठीक है। तो वन और टू दोनों गलत है। तो कह रहा है कौन सा सही है, तो इसमें इनमें से कोई भी कथन सही नहीं है। ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है। क्वेश्चन कह रहा है कि चरक संहिता के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। वन है कि इसकी रचना प्रसिद्ध चिकित्सक चरक ने किया है, बिल्कुल सही है कि चरक संहिता के लेखक कौन है, चरक है। आपका सेकंड है कि वह बताते थे, बताते हैं कि मानव शरीर में 360 हड्डी होती थी, तो यह भी सही है। आपका वन और टू दोनों सही है, वन एंड टू दोनों सही है। तो चलिए हम ऑप्शन देखते हैं कौन सा होगा। आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, दोनों वन एंड टू दोनों। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आप देखिए हम आगे बढ़ते हैं यहाँ से।
आपका यहाँ चैप्टर नंबर फाइव है, यहाँ से आपका चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट हो गया है। क्वेश्चन फर्स्ट है, चैप्टर फाइव का क्वेश्चन फर्स्ट है कि युद्ध क्षेत्र में राजा का सहचर कौन होता था? राजा का सहचर कौन होता था? तो यह होते थे सारथी। युद्ध क्षेत्र में राजा का सहचर सारथी होते थे। ऑप्शन आपका क्या होगा? थ्री होगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन आपका सेकेंड है। क्वेश्चन सेकेंड है कि महाजनपदों का उदय कब हुआ था? महाजनपदों का उदय कब हुआ था? तो ये आपका सात सौ से छः सौ ईसा पूर्व के बीच हुआ था। ऑप्शन आपका टू होगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन आपका थर्ड है। क्वेश्चन है कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो ये थी आपका राजगृह या इसी को बोलते हैं गिरिव्रज। याद रखिए राजगृह या गिरिव्रज, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। देखिए आपका ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो राजगृह होगा। राजगृह यदि ऑप्शन में नहीं रहेगा तो आपका रहेगा गिरिव्रज, ठीक है, गिरिव्रज रहेगा, ठीक है, दोनों में से कोई आपका ऑप्शन में रहेगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्थ है। क्वेश्चन है कि अजात शत्रु कहाँ का शासक था? तो अजात शत्रु मगध का शासक था। ऑप्शन आपका थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है कि मगध साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? तो मगध साम्राज्य की स्थापना बिंबिसार ने किया था। ऑप्शन आपका वन होगा। मगध वंश की स्थापना, सॉरी, मगध साम्राज्य का स्थापना बिंबिसार ने किया था। और बिंबिसार ने किस वंश का किया था? तो हर्यक वंश का किया था। याद रखिएगा हर्यक वंश का संस्थापक कौन थे? तो बिंबिसार थे। और मगध साम्राज्य का स्थापना किसने किया था? तो बिंबिसार ने किया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन आपका सिक्स है। क्वेश्चन करा है कि बाद के, बाद के, बाद के वैदिक काल की सामाजिक स्थिति के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन वन है कि महिलाएं और शूद्र, महिलाएं और शूद्र दोनों को वेद का अध्ययन करने की अनुमति नहीं थी। बिल्कुल कथन सही है। याद रखिएगा कि महिलाओं और शूद्र दोनों को वेद के अध्ययन करने का अनुमति नहीं थी। सेकंड है कि वर्ण व्यवस्था जन्म के आधार पर तय की जाती थी, ये भी आपका सही है। तो वन एंड टू दोनों कथन सही है, इसलिए क्या होगा आपका थ्री हो जाएगा, दोनों वन एंड टू दोनों आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है, आपका देखिए यहाँ से चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट है, ठीक है, अध्याय नंबर सिक्स स्टार्ट है। क्वेश्चन फर्स्ट है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, यानी बौद्ध यानी गौतम बुद्ध थे। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम ही सिद्धार्थ था, ठीक है। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था, इसलिए आपका इस ऑप्शन में सिद्धार्थ दिया गया है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है। क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में। ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन आपका बीपीएससी में बहुत बार रिपीट किया गया है, तो ये भी आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन आपका थर्ड है। क्वेश्चन कर रहा है कि संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना करने वाला महान विद्वान कौन थे? तो ये थे पाणिनि। देखिए पाणिनि अष्टाध्यायी की घन सॉरी अष्टाध्यायी की रचना की है। पाणिनि अष्टाध्यायी की रचना की है, जो अष्टाध्यायी क्या है? एक व्याकरण, संस्कृत का व्याकरण है, ठीक है। ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन है कि जैन धर्म की शिक्षाएं कहाँ लिखी गई थी? जैन धर्म की शिक्षाएं बल्लभी में लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर वन होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन है कि जैन धर्म का मुख्य महाव्रत कौन सा था? जैन धर्म का मुख्य महाव्रत कौन सा था? तो ये था ब्रह्मचर्य। ऑप्शन क्या होगा? फोर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन कर है कि पाणिनि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका वन दिया है कि उन्होंने संस्कृत के लिए व्याकरण तैयार किया, बिल्कुल सही है। सेकंड है उन्होंने एक विशेष क्रम में स्वर और व्यंजनों की व्यवस्था की, ये भी सही है। तो आपका वन एंड टू दोनों कथन सही है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री दोनों, वन एंड टू दोनों। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है। क्वेश्चन कर रहा है कि बौद्ध संघ के संबंध में, बौद्ध संघ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका कथन वन है कि बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख, बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख सुत्त पिटक में किया गया था, ये आपका गलत है। बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख विनय पिटक में किया गया है। याद रखिएगा, बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में नियमों का उल्लेख विनय पिटक में किया गया है, तो ऑप्शन वन आपका गलत है। आपका सेकंड है कि पुरुष और महिलाओं दोनों के लिए अलग-अलग शाखाएं थी, तो ये आपका देखिए ये भी आपका सॉरी कथन सेकंड मुझे लगता है सही है। आपका वन गलत है लेकिन सेकंड सही है, ठीक है। आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, केवल टू। आपके देखिए यहाँ से आपका एक नया चैप्टर स्टार्ट है, क्वेश्चन चैप्टर नंबर सेवन, ठीक है, चैप्टर नंबर सेवन है। क्वेश्चन फर्स्ट है, क्वेश्चन है कि अशोक ने, अशोक ने किस, अशोक ने युद्ध नीति को किस युद्ध के बाद त्याग दिया था? क्वेश्चन है कि अशोक ने युद्ध नीति को किस युद्ध के बाद त्याग दिया था? तो ये कलिंग युद्ध के बाद। देखिए कलिंग युद्ध के बाद अशोक के हृदय परिवर्तन हो गया और उसके बाद वो युद्ध की नीति को त्याग दिया था। तो ये भी याद रखिए कि कलिंग का युद्ध कब हुआ था? ये आपका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। तो ये भी आपका एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं कि कलिंग का युद्ध कब हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है, क्वेश्चन है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो ये थे आपका चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन कर रहा है कि अशोक के राजा बनने के कितने वर्ष बाद कलिंग युद्ध हुआ था? तो अशोक के राजा बनने के आठ साल बाद कलिंग का युद्ध हुआ था। क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन कर रहा है कि अशोक के अधिकांश शिलालेख किस भाषा में थे? तो अशोक के अधिकांश शिलालेख प्राकृत भाषा में थे, ऑप्शन थ्री होगा। यहीं यहीं पर आपसे पूछा जाए कि अशोक के अधिकांश शिलालेख अधिकांश शिलालेख किस लिपि में लिखा गया है, तो याद रखिएगा ये ब्राह्मी लिपि हो जाएगा, ठीक है। तो अशोक का मैक्सिमम शिलालेख आपका ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, अशोक का मैक्सिमम शिलालेख ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आपका फाइव है, क्वेश्चन है कि कलिंग का आधुनिक नाम क्या है? कलिंग का आधुनिक नाम क्या है? तो कलिंग का आधुनिक नाम उड़ीसा है, ऑप्शन आपका टू होगा। क्वेश्चन आपका सिक्स है, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन सिक्स है कि मौर्य काल के महत्वपूर्ण शहरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्वेश्चन फर्स्ट है, सॉरी ऑप्शन फर्स्ट है कि तक्षशिला उत्तर पश्चिम का प्रवेश द्वार था। तक्षशिला उत्तर पश्चिम का प्रवेश द्वार था, ये आपका बिल्कुल सही है। आपका सेकेंड है, सेकेंड है कि उज्जैन उत्तर से दक्षिण भारत के मार्ग पर स्थित था। उज्जैन उत्तर से दक्षिण भारत के मार्ग पर स्थित था, तो ये भी आपका कथन सही है। क्या है? ये भी कथन आपका सही है। तो आपका हो जाएगा सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, दोनों वन एंड टू दोनों। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट आपका देखिए यहाँ से एक आपका नया चैप्टर फिर से स्टार्ट है, चैप्टर नंबर एट स्टार्ट है। यहाँ से आपका चैप्टर नंबर एट स्टार्ट है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन का फर्स्ट है, क्वेश्चन है कि दक्षिणी दक्षिणी भारत यानी तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को क्या कहा जाता था? तो दक्षिण भारत में बड़े भूस्वामियों को बेल्लार कहा जाता था। याद रखिए वेल्लालार बेल्लार कहा जाता था। याद रखिएगा दक्षिण भारत में बड़े भू संपत्तियों को क्या कहते थे, भूस्वामियों को क्या कहते थे? तो बेल्लार कहते थे। इसको याद रखिएगा, ये भी आपके एग्जाम में बार बार पूछा गया है, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपका सेकंड है, क्वेश्चन है कि तमिल क्षेत्र में तमिल क्षेत्र में भूमिहीन मजदूरों को क्या कहा जाता था? तो भूमिहीन मजदूरों को याद रखिएगा इसे उसको कहते थे कैडेसियार। क्या कहते थे? कैडेसियार कहते थे। तो जिसके पास भूमि नहीं होते थे उसको कहते थे कैडेसियार। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन करा है कि सबसे पुराने सिक्कों को क्या कहा जाता था या क्या कहा जाता है? तो सबसे पुराने सिक्कों को आहत सिक्का कहे जाते हैं, ठीक है। ये भी आपका बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बीपीएससी इसे भी बहुत बार रिपीट किया है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका फोर है। क्वेश्चन है कि कुषाणों की दूसरी राजधानी कौन सी थी? तो कुषाणों की दूसरी राजधानी मथुरा थी, ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन है कि वलयकूप, वलयकूप किसके लिए प्रयुक्त था? वलयकूप सॉरी वलयकूप किसके लिए प्रयुक्त था? तो नाली, कूड़ेदान और गुसल, गुसल खाना आपका ऑप्शन फोर इनमें से सभी के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन वन है कि तमिल क्षेत्र में बड़े जमींदारों को कडिसियर के रूप में जाना जाता था। देखिए ये आपका गलत है, ये गलत है क्योंकि देखिए अभी तो हम लोग पढ़े हैं क्वेश्चन फर्स्ट में क्या था, क्वेश्चन फर्स्ट में था कि तमिल क्षेत्र में बड़े भू संपत्तियों को क्या कहते हैं, सॉरी भू स्वामियों को हम बेलार कहते थे, जबकि यहीं पर यही क्वेश्चन आपको दिया है आपका स्टेटमेंट में, तो यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ दिया है कि कडिसियर, कडिसियर कहते थे जिसके पास भूमि नहीं होते थे, ठीक है। तो आपका वन क्या है, गलत है। सेकेंड है कि तमिल क्षेत्रों में भूमिहीन मजदूरों को बेलार कहते थे। देखिए आपको उल्टा दिया गया है, ये भी गलत है। जिसके पास भूमि नहीं रहता था उसको हम क्या कहते थे, उसे हम कडिसियर कहते थे, ठीक है। तो आपका दोनों का दोनों आपका स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये दोनों आपका उल्टा दिया गया है, ठीक है। तो वन भी गलत है, टू भी गलत है। क्या होगा आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं, कोई भी कथन आपका सही नहीं है। क्वेश्चन आपका सेवन है। क्वेश्चन करा है कि वलयदार, वलयदार कुआं प्राचीन भारत की महत्वपूर्ण विशेषताओं में से एक थी। करा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपका कथन फर्स्ट है। क्वेश्चन है कि यह वलयदार कुएं, यह वलयदार सॉरी यह वलयदार कुएं शौचालय या कचरा या नाली जैसे दिखाई देते हैं, ये आपका बिल्कुल सही है। सेकंड है कि इस प्रकार का वलयदार कुआं सामान्य रूप से राजा के घर में पाया जाता था, ये आपका गलत है। ये राजा के घर में नहीं पाए जाते थे, ये विशिष्ट घर होते थे, ठीक है। तो आपका वन तो सही है लेकिन सेकंड गलत है, सेकंड आपका गलत है, केवल वन सही है, केवल वन सही है, आपका सेकंड गलत है। आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन होगा, केवल वन होगा, ऑप्शन नंबर वन होगा, ठीक है, ऑप्शन वन होगा। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन एट है। क्वेश्चन है कि अरिकेमेडु, अरिकेमेडु कहाँ की तटीय बस्ती थी? तो अरिकेमेडु ये पांडुचेरी की तटीय बस्ती थी, ठीक है, ऑप्शन फोर होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपका यहाँ से एक नया चैप्टर फिर से स्टार्ट होता है। आपका यहाँ है एक, एक सेकेंड, आपका चैप्टर नंबर नाइन यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। क्वेश्चन फर्स्ट है, क्वेश्चन है कि पांड्यों की राजधानी थी, तो पांड्यों की राजधानी मदुरै थी, ऑप्शन वन होगा।
क्वेश्चन सेकेंड है, क्वेश्चन है कि भारत आने वाला चीनी यात्री था, तो फाहियान भी चीनी यात्री थे जो आपका चंद्रगुप्त सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आए थे। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आए थे फाहियान। और इत्सिंग भी क्या है, ये भी चीनी यात्री थे। और हेनसोंग ये भी चीनी यात्री थे। तो हेनसोंग किसके दरबार में आए थे, याद रखिएगा हेनसोंग हर्षवर्धन के दरबार में आए थे। ये भी आपका एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, हेनसोंग और फाहियान, तो याद रखिएगा फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आए थे, जबकि हेनसोंग हर्षवर्धन के दरबार में आए थे। जबकि तीनों क्या थे, ये तीनों चीनी यात्री थे। ठीक है, ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप क्या था, तो ये था थेरवाद। थेरवाद ये बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन शाखा है, बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन शाखा है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन है सबसे प्रसिद्ध कुषाण राजा कौन था, तो कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा था कनिष्क, ऑप्शन वन होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है, क्वेश्चन है प्राचीन काल में रेशम मार्ग शब्द का अर्थ क्या है, प्राचीन काल में रेशम मार्ग शब्द का अर्थ क्या है। चलिए हम ऑप्शन देखते हैं, आपका फाइव को हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर होगा। रेशम मार्ग किसे कहते थे, तो रेशम मार्ग कहते थे चीन से अन्य देशों में रेशम वस्त्र ले जाने वाली व्यापारियों का यात्रा मार्ग। ठीक है, ऑप्शन फोर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन करा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका कथन वन दिया है कि पुहार पांड्यों का बंदरगाह था और मदुरै चोलों का बंदरगाह था। ये दोनों का दोनों गलत है क्योंकि दोनों आपका उल्टा दिया है। देखिए जो पुहार थे ये आपका चोलों का बंदरगाह थे, जबकि ये मदुरै है ये मदुरै पांड्यों का बंदरगाह थे। तो ये दोनों का दोनों आपका उल्टा दिया गया है, तो आपका ये भी गलत है और ये भी गलत है। तो कौन सही होगा, कोनो सही नहीं, आपका ऑप्शन फोर होगा, इनमें से कोई नहीं, कोई कथन आपका सही नहीं है। क्वेश्चन सेवन है, क्वेश्चन कर रहा है कुषाण शासक सॉरी कुषाण शासन कनिष्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। कथन वन दिया है कि उन्होंने एक बौद्ध परिषद का आयोजन किया था, बिल्कुल सही है। ये देखिए कनिष्क चौथे बौद्ध संगीत का आयोजन किया था, तो आपका वन तो सही है। सेकेंड है कि अश्वघोष उनके दरबार में रहते थे, ये भी सही है कि अश्वघोष ये कुषाण शासक कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो वन और टू दोनों सही है, आपका कौन हो जाएगा ऑप्शन थ्री हो जाएगा, वन एंड टू दोनों। क्वेश्चन आपका एट है, क्वेश्चन कर रहा है कि भक्ति की अवधारणा, भक्ति की अवधारणा, क्वेश्चन एट है कि भक्ति की अवधारणा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें जो मौर्य काल के बाद विकसित होने लगी थी। आपका कथन वन दिया है कि भक्ति की धारणा, भक्ति की धारणा भगवत गीता में मौजूद है, भक्ति की धारणा भगवत गीता में मौजूद है, बिल्कुल सही है आपका।
सेकंड कथन है कि शुरुआत में उच्च जाति के लोग भक्ति मार्ग का अनुसरण करते थे। शुरुआत में उच्च उच्च वर्ग के लोग यानी उच्च जाति के लोग यानी जा, जाति के लोग भक्ति मार्ग का अनुसरण करते थे, ये आपका गलत है। ऐसा नहीं था कि केवल उच्च जाति के लोग करते थे, सभी लोग करते थे, ठीक है। तो वन तो आपका सही है, लेकिन आपका सेकेंड क्या है, सेकेंड आपका गलत है। वन सही है लेकिन सेकेंड आपका गलत है। आपका क्या जगह ऑप्शन नंबर केवल वन होगा। ऑप्शन क्या होगा, केवल वन होगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन आपका यहाँ से एक नया चैप्टर स्टार्ट है, चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट है। चैप्टर नंबर टेन आपका यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है। चलिए हम देखते हैं चैप्टर नंबर टेन को। क्वेश्चन फर्स्ट है, क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन सा प्रसिद्ध कवि थे? तो कालिदास थे। याद रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कालिदास एक महान कवि थे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन सेकेंड है, क्वेश्चन सेकेंड है, क्वेश्चन कर रहा है कि हर्षचरित किसने लिखी थी? तो हर्षचरित बाणभट्ट ने लिखा है, ठीक है। हर्षचरित के लेखक कौन है? बाणभट्ट है, ऑप्शन वन होगा। क्वेश्चन आपका थर्ड है, क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो समुद्रगुप्त का दरबारी कवि थे हरिसेन। कौन थे? हरिसेन थे। याद रखिएगा, समुद्रगुप्त का दरबारी कवि हरिसेन थे, इसको आप ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन आपका फोर्थ है, क्वेश्चन है कि विक्रम द्वितीय की उपाधि किसने धारण की? तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय ने किया था। विक्रम द्वितीय की उपाधि चंद्रगुप्त द्वितीय ने धारण किया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है, क्वेश्चन है कि दक्षिणा पंथ के दक्षिणा पथ के कितने शासकों ने समुद्रगुप्त के सामने समर्पण किया था? तो बारह शासकों ने समर्पण किया था, ठीक है। ऑप्शन आपका थ्री हुआ। इसीलिए तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहते हैं, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है, क्वेश्चन सिक्स है, क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका कथन फर्स्ट है कि उनकी दरबारी उनके दरबारी कवि वाणभट्ट थे, बिल्कुल सही है, आपका वन तो सही है। सेकंड है कि वाणभट्ट ने बुद्ध चरित्र की प्राकृत भाषा में लिखा है, ये भी सही है। तो वन एंड टू आपका दोनों सही है, ऑप्शन नंबर क्या होगा, थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है, क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत में प्राचीन भारत में सार्थवाह का अर्थ क्या था? प्राचीन भारत में सार्थवाह का अर्थ था, आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इसका अर्थ था व्यापारी व्यापारी समूह का नेता, ऑप्शन टू होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ से फिर आपका एक नया चैप्टर स्टार्ट है, चैप्टर नंबर अलेवन है।
ठीक है, चैप्टर नंबर इलेवन है। क्वेश्चन फर्स्ट है कि शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम की रचना किसने की थी? तो ये क्या था आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा, इलांगो अडिंगल, इलांगो अडिगल ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है। क्वेश्चन है कि दक्षिणा पंथ, दक्षिणा पथ के चारों ओर लगे रोलिंग को क्या, सॉरी रोलिंग क्या कहलाती है? दक्षिणा पंथ, दक्षिणा पंथ के चारों ओर लगी रोलिंग क्या कहलाती है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन होगा वेदिका। उसे क्या कहते थे? उसे वेदिका कहते थे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्ड है। क्वेश्चन थर्ड है कि कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो कुतुब मीनार ये दिल्ली में स्थित है और इसका निर्माण किसने शुरू करवाया था? तो कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण शुरू करवाया था, लेकिन इसका पूरा कौन करवाया था? तो पूरा इसे इल्तुतमिश ने करवाया था। ठीक है, याद रखिएगा, पूरा उसे इल्तुतमिश ने करवाया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्थ है। क्वेश्चन है कि मेघदूत की रचना किसने की थी? तो मेघदूत की रचना कालिदास ने किया है, ऑप्शन थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है। क्वेश्चन कर रहा है कि वेदों को पढ़ने की अनुमति किसे नहीं थी? तो वेदों, वेदों को पढ़ने की अनुमति स्त्रियों और शूद्रों, स्त्री और शूद्र को नहीं थी। याद रखिएगा, वेद को पढ़ने का अनुमति स्त्री और शूद्र को नहीं थी। ऑप्शन फोर होगा, वन एंड टू दोनों। क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य मणिमेकलई, क्या है? मणिमेकलई किसके द्वारा रचिता था? ये था आपका ऑप्शन थ्री जगह संतनार, संतनार के द्वारा रचित था। ठीक है, ऑप्शन थ्री होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है। क्वेश्चन कर रहा है कि आयुर्वेद स्वास्थ्य विज्ञान, आयुर्वेद स्वास्थ्य विज्ञान की एक प्रमुख, सॉरी एक प्रसिद्ध प्रणाली है जिसका विकास प्राचीन भारत में हुआ था। करा निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन फर्स्ट है कि चरक और सुश्रुत, चरक और सुश्रुत आयुर्वेद के प्रसिद्ध चिकित्सक थे, बिल्कुल सही है। सेकंड है कि सुश्रुत ने सर्जिकल, सर्जिकल विधियों का विस्तृत वर्णन किया है, बिल्कुल सही है। इन ऑपरेशन का इन विस्तृत जानकारी दिया था कौन? सुश्रुत, सुश्रुत ने। और यानी आपका वन एंड टू, सॉरी दोनों सही है, वन एंड टू आपका दोनों सही है, इसलिए क्या होगा? ऑप्शन थ्री हो जाएगा, वन एंड टू दोनों, ऑप्शन थ्री हो जाएगा, वन एंड टू दोनों। तो ये था आपका ग्यारह चैप्टर, ये था आपका ग्यारह चैप्टर जो आपका क्लास सिक्स के पूरा आपका हिस्ट्री था। तो क्लास सिक्स के पूरे हिस्ट्री को आपको हम ये ग्यारह चैप्टर जो आपका थे उसको हम आज कवर करवा दिए हैं। आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको कल यानी इसका जो क्लास सेवन में, ध्यान रखिए क्लास सेवन में जितने भी हिस्ट्री का आपका चैप्टर है, चाहे दस हो चाहे पंद्रह हो, जितने भी है उसको आपको हम कल अगले वीडियो में कवर करवा देंगे। तो इसी तरह से आपको हम जितने भी NCERT का चैप्टर है और क्वेश्चन है उसको आपको हम कवर करवा देंगे एग्जाम तक सभी विषय का।
तो ये आपका वीडियो आज से, आज के बाद आपको डेली मिलेगा, ठीक है। मॉर्निंग में ये आपको वीडियो डेली मिलेगा। ये देखिए सभी क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी का है, इसलिए आपका महत्वपूर्ण है। आपके एग्जाम में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में भी आपका सीधे सीधे आपको कह दिया है बीपीएससी चेयरमैन साहब ने, अतुल प्रसाद ने, कि आपके एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन रहेगा, एनसीईआरटी या एससीईआरटी दोनों से क्वेश्चन रहेगा। तो आपका यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन रह सकता है। तो इसको आप एक बार बना लेते हैं तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। बहुत सारे क्वेश्चन हो सकता है कि यहाँ से आपका डायरेक्ट आ जाए, ठीक है। तो इसको एक बार जरूर बनाइए। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।